आप सभी को नवरात्रों की हर्दिक शुब कमना है तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पंचमेवा परशाद की रेसेपी जो अक्सरम नवरात्रों में चड़ाते हैं और बहुत सारी लोग इसको चाशनी से बनाते हैं कुछ लोग ऐसे ही कच्चे ड्राइफ फूर्स च करके ले लिया है और ये आधा कटोरी में बदाम लंबे-लंबे ऐसे काट लिये हैं आधा कटोरी काजू और आधा कटोरी ही हम यहां पर किशमिस लेंगे एक टेबल स्पून मैंने सोंफ ली है एक टेबल स्पून पिस्ते यहां पर लिये हैं इनको भी चॉप कर लिया है और यह एक बॉल भरके मैंने मखाने लिए हैं और 3-4 बॉल यहां पर हम मिश्री का यूज करेंगे खड़ी शाकर भी इसको बोलते हैं यह टेस्टी होने के साथ हेल्दी भी होती है गले को सूध करती है तो नवरात्रों में जरूर खानी चाहिए क्योंकि बदलता मोसम होता है और यह मैल्ट होगा तो सबसे पहले हम मखाने रोस्ट कर लेंगे तो यह देखिए मखाने को रोस्ट करते हुए आ फ्लेम को मीडियम से हाई के बीच में रखिए और यह बस एक मिनट से भी कम समय में रोस्ट हो जाते एकदम क्रंची हो जाएंगे तो यह मखानों को रोस्ट कर और फिर से ये जो घी है आदा चम्मच घी हम इसमें डालेंगे और जैसे ही घी मेल्ट होगा हम इसमें ड्राइफ रूट्स डालेंगे तो सबसे पहले बदाम, काजू और ये पिस्ते तो इन तीनों चीजों को भी हमें लगबग 40-50 सेकिंड तक ही भूनना है और उतनी ही देर बहुत ही कम समय में बनने वाली ये रेसिपी है इसको भी हम एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेते हैं तो उसी प्लेट में मैंने इसको ट्रांसफर कर लिया है अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे गेस को बंद कर देंगे यहां पर और गैस को बंद करने के बाद हम इसमें ये डालेंगे, अगर आपने फ्लेम को ओन रखा, तो ये बहुत ही जल्दी बर्न हो जाता है, तो ये तो बिल्कुल जरा सी देर में एकदम रोस्ट हो जाएगा, तो आप फ्लेम को बंद करके ही इसको कुछ सेकिंद के लिए ही रोस्ट कीजिए, और ये फटा-फट से रोस्ट हो बट मिश्री डालना थोड़ा सा हेल्दी ओप्शन हो जाता है, इसके लिए मैंने यहाँ पर मिश्री यूज की है, और ये किश्मिस मैंने यहाँ पर डाल दी है, और हमारा जो पंच मेवका परशाद है, वो बन कर तयार है, आप इन नवरात्रों में ये पंच मेवका परश आपिकी साथ